तो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। Half Yearly का एग्जाम आ गया और पेपर का पता नहीं कैसा पेपर देंगे स्कूल वाले, तो कोई चिंता वाली बात नहीं, आपके भैया यहाँ पे बैठे हैं। तो हमने क्या किया, हमने देखा कि भैया पेपर कैसे अरेंज करें, तो हमने पेपर अरेंज किया। हमने देखा कि पिछले सालों में कैसे पेपर पूछे गए, उसको देख करके आप लोगों के लिए इंग्लिश का Half Yearly का पेपर तैयार किया है। ऐसा ही पेपर आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, तो भैया पूरी वीडियो जरूर से देखना। अब मैं जो आपको बता रहा हूं ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, बस भैया देखो ध्यान ये रखना कि यार लैंग्वेज सेम नहीं रहेगी, ऐसा फिर चीटिंग हो जाएगी, ठीक है। अगर मैं पूरा पूरा पेपर लीक कर दूंगा चीटिंग हो जाएगी, लेकिन मैं ये तक बता दूंगा कि ऐसे क्वेश्चन आएंगे, तो ध्यान से सुनना भैया, हर एक चीज जो पेपर में आने वाली है वो आपको मिल जाएगी, और जो पेपर है उनके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। सो, सबसे पहले और सबसे जरूरी बात है कि बच्चे इंग्लिश के अंदर कम स्कोर करते हैं, उनका बस यही कहना होता है कि आता तो था लेकिन टाइम कम पड़ गया। अब ये क्यों हुआ? क्योंकि पेपर अटेम्प्ट करने की एक ट्रिक होती है, एक तरीका होता है कि पेपर को कैसे अटेम्प्ट किया जाता है, एग्जाम में कैसे टॉप किया जाता है, वो तरीका होता है। ये तरीका बताऊं उससे पहले थोड़ा सा आपको कष्ट देना होगा अपने हाथों को। यार मैंने बड़ी मेहनत से यूट्यूब से बात करी, जब जाकर के उन्होंने सब्सक्राइब का बटन लगाया और अभी तक नहीं दबाया है। अरे दबा दो, अभी भी नहीं दबाया, सब्सक्राइब दबाओ, अच्छा लगे तो लाइक करो और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दो स्कूल में कि भैया Half Yearly का पेपर ऐसा आएगा, ये इंसान बता रहा है, ठीक है। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं बात करता हूं कि यहाँ पर इंग्लिश के अंदर आपको चार सेक्शन देखने को मिलेंगे। तो भैया आपका जो अटेम्प्ट करने का तरीका है वो इस तरीके से होना चाहिए कि आप सबसे पहले लिटरेचर को अटेम्प्ट करें, क्योंकि फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा वेटेज जिसका है चालीस नंबर के लिटरेचर सीधे एग्जाम के अंदर पूछी जाती है। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि तुम लिटरेचर की अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करो, और उसी के साथ में राइटिंग सेक्शन की भी बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से आप लोगों को अटेम्प्ट करना है। इसके बाद में फिर Grammar अटेम्प्ट करनी है, फिर रीडिंग अटेम्प्ट करनी है, और रीडिंग के लिए थोड़ा टाइम आपको ज़्यादा लगेगा, तीस से पैंतीस मिनट लगेंगे, इसीलिए इसकी प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। और मैंने एक वीडियो भी बना रखी है कि आप रीडिंग सेक्शन को कैसे पाँच मिनट में खत्म कर सकते हो। अब देखो भाई, ये तो मैंने एक SAMPLE PAPER दे दिया, लेकिन आपको प्रैक्टिस के लिए और भी SAMPLE PAPER चाहिए होते हैं, तो वो कहाँ से लाएंगे? तो भैया इसके लिए मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं पीडब्ल्यू के SAMPLE PAPERS। ये जो SAMPLE PAPER है ना, मैं आपको बताता हूं, देखो आप ही बताना कि अच्छे हैं या नहीं। सबसे फर्स्ट तो यह है कि जो CBSE का नया पैटर्न आया ना, फिफ्टी परसेंट कॉम्पिटेंसी बेस्ड, वो उसके ऊपर बेस्ड ये पूरी पूरी बुक है। जैसे कि CBSE की मार्किंग स्कीम होती है वही इसने फॉलो किया। अब मैं आपको बताता हूं, देखो सबसे पहली बढ़िया बात कि यहां पर आपको चीट शीट मिल जाएगी, जिसके अंदर कि आपको हर एक चैप्टर के यहाँ पर शॉर्ट नोट्स मिले, लेटर टू गॉड उसकी सारी सारी इंपॉर्टेंट चीजें, फिर इसी तरीके से नेल्सन मंडेला उसकी सारी चीजें। इतनी अच्छी बात कोई कर सकता है? शॉर्ट नोट्स कोई देता है क्या आज के जमाने में, वो भी SAMPLE PAPER के साथ। अब देखो ये तो दे दिया, फिर उसके साथ में आप लोगों को SAMPLE PAPER दे रहे। SAMPLE PAPER जैसे एग्जाम में पूछी जाती है कि भाई तुम बैठो आराम से SAMPLE PAPER attempt करो बढ़िया तरीके से, उस तरीके से SAMPLE PAPER डिजाइन किया। और साथ में जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन नहीं पूछे गए तो उसके बेसिस के ऊपर दे दिया। 2024 के अभी जो SAMPLE PAPER आए हुए टाइम भी नहीं हुआ, उससे पहले इन्होंने उसके जैसे क्वेश्चंस बहुत कम टाइम के अंदर बनाए हैं। भैया जो मैं बता रहा हूँ ना, बहुत ज़्यादा मेहनत करी है पीडब्ल्यू ने, तो वो आप ले देख सकते हो। और उसी के साथ में देखो भैया स्टूडेंट्स को ये भी तो पता होना चाहिए गलती कहाँ कर रहे हैं, तो इन्होंने हाईलाइट करके बताया कि देखो बच्चों ये गलती एग्जाम में नहीं करनी, ठीक है, हाईलाइट करके बताया हुआ है कि ये गलती नहीं करनी। फिर उसके बाद में जैसे कि मार्किंग स्कीम होती है ना कि किस चीज़ के कितने नंबर मिलेंगे, कि आपने कंटेंट लिखा एक नंबर मिलेगा, ऑर्गेनाइजेशन में एक नंबर मिलेगा, किस तरीके से आपको एग्जाम में मार्क्स मिलेंगे वो आपको देखने को मिलेगा। और भाई टॉपर्स कैसे लिखते हैं वो भी आपको दिखा देंगे, तो आपको यहाँ पर इसमें टॉपर्स के सॉल्यूशन मिलेंगे पूरे सभी क्वेश्चंस के। अगर आप देखना चाहो कि भाई टॉपर्स ने कैसे सॉल्व किया, तो टॉपर्स कैसे लिखते हैं, उनकी लैंग्वेज क्या होती है, वो भी आपको इस बुक में मिल जाएगा। यही नहीं, एक ही नहीं, सारे SAMPLE PAPER के आपको हैंड रिटन एक्सप्लेनेशन मिलेंगे जो कि ऑलमोस्ट सभी टॉपर्स के हैं। तो इसी बात के ऊपर जल्दी से आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप इसे परचेस कर सकते हो। और अगर आप मेरा कूपन कोड run one fifty P W store पर जाके यूज करते हो तो आपको वहां पर एडिशनल और भी ज्यादा डिस्काउंट मिलेगा। भैया विन विन सिचुएशन है, जल्दी से जाओ और खरीदो पीडब्ल्यू की बुक। अब इसके बाद में हम लोग सीधा स्टार्ट करते हैं हमारा SAMPLE PAPER सॉल्व करना। और इतना ही नहीं, आपको ये सभी सब्जेक्ट्स के SAMPLE PAPER देखने को मिलेंगे, साइंस के, एसएसटी के, इंग्लिश के, हिंदी के, आपको सभी का नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप इसे परचेस कर सकते हो। तो देखो जैसे हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है वैसे ही हम लोग PAPER सॉल्व करेंगे। लिटरेचर का आप लोगों को मैं नीचे दे दूंगा, उसके सॉल्यूशंस आपको मिल जाएंगे, वो क्वेश्चंस आप जाकर के देख सकते हो। और Grammar से हम लोग स्टार्ट करेंगे। और एक बात क्लियर कर देता हूं भाई साहब, कोई भी आकर के मेरे को ये नहीं बोलेगा कि इसमें से क्वेश्चन आई ही नहीं। अरे बेवकूफ जैसी बातें मत करना। अगर मैंने बोला है कि हेल्पिंग वर्ब से रिलेटेड आएगा, टेंस से रिलेटेड आएगा, उसको कैसे सॉल्व करना, अगर वो सीख गए तो भैया एग्जाम के अंदर ऐसे सेम नहीं आएंगे, लेकिन यही सेम टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन आपके एग्जाम में, इसकी गारंटी मैं लेता हूं। अगर नहीं आते ऐसे क्वेश्चन तो आप मुझे आकर के कमेंट में लिख देना कि भैया आप तो गंदे आदमी हो, आप उसके क्वेश्चन ही नहीं आए, ठीक है, मैं मानने को तैयार हूं, लेकिन ये नहीं सुनूंगा कि सेम क्वेश्चन ही है। क्वेश्चन ऐसे ही आएंगे, डिट्टो ऐसे कैसे क्वेश्चन आएंगे, सेम यही जो राइटिंग में बता रहा हूं, जो Grammar में बता रहा हूं, इसके अलावा कुछ भी बाहर नहीं आएगा इससे। तो पूरी पूरी वीडियो ध्यान से देखना, हर एक टाइम स्टैम्प भी दिया हुआ है कि तुम्हें Grammar देखनी है, तुम्हें राइटिंग देखनी है, तुम्हें लिटरेचर देखनी है, जो भी देखना है तुम्हें सब मिल जाएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। लोगों के राइटिंग और जो Grammar का सेक्शन है वो आप लोगों को 20 मार्क्स का देखने को मिलता है, जिसमें से आप लोगों की जो Grammar होती है वो होती है 10 मार्क्स की, जिसके अंदर की आप लोगों को यहाँ पर 12 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, जिनमें से कोई भी 10 अटेम्प्ट करने होते हैं। बहुत ही ज्यादा सिंपल PAPER आता है Grammar का, हम लोग इसे स्टार्ट करते हैं। अब देखो इसके अंदर सबसे पहला क्वेश्चन है, ये है फिल इन द ब्लैंक वाला क्वेश्चन है। इसके अंदर आपको जो भी फॉर्म दी हुई है उसको सही ढंग से फिल करना है इसमें। सो, अब हमारा फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है जिसके अंदर कि हमें गिवन है कि dear sir, this is with reference to the committee letter of recommendation that highlight. अब तो यहाँ पर ये जो वर्ड आपको गिवन है हाईलाइट, अब आपको इसको करेक्ट फॉर्म बताने कि इसके अंदर क्या होगा।
तो सबसे पहला काम होता है कि हमें इसके अंदर आइडेंटिफाई करना होगा कि इसके अंदर टेंस कौन सा है। तो जब आप लोग इस सेंटेंस को देखोगे तो आपको पता लगेगा कि भैया इसके अंदर तो सिंपल प्रेजेंट टेंस यहाँ पर है। अब जब ये सिंपल प्रेजेंट टेंस हुआ तो अब यहाँ पर हमारे पास में दो चॉइसेस बनेंगी वर्ब की, ठीक है। अब जो सबसे फर्स्ट चॉइस है वो ये है कि यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो हमारी बेस फॉर्म है उसी को एज इट इज लिख देंगे। और जो दूसरा होता है इसका ये होता है कि यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो कि बेस फॉर्म होती है प्लस उसके अंदर एस होता है। अब यहाँ पे आपको एक बात ध्यान होनी चाहिए, यहाँ पर थोड़ा सा उल्टा होता है कि जब हमारा जो सब्जेक्ट है वो क्या हो, वो हो अगर प्लूरल, तो उस केस के अंदर हम लोग क्या यूज में लेते हैं, सिर्फ और सिर्फ बेस फॉर्म। लेकिन जब आप यहाँ पर देखोगे तो हमारे जो सब्जेक्ट है वो है सिंगुलर, तो यहाँ पे हमारे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा बेस फॉर्म प्लस एस। तो यहाँ पर ये सही आंसर हो जाएगा हमारा, हाईलाइट्स इसका एकदम से करेक्ट आंसर होगा। अब इसके बाद में हमारे पास में क्वेश्चन नंबर सेकंड, जिसका कि सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन होता है, हर साल ये क्वेश्चन पूछे जाता है, वो है कि एरर और करेक्शन वाला क्वेश्चन। तो ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल होता है, स्टूडेंट को इसे डर पता नहीं क्यों लगता है और गलत भी मैक्सिमम यही होता है। तो मैं आपको बताता हूँ, आपको जब भी ऐसा हो तो आप इसको कैसे करेंगे। तो सबसे फर्स्ट जो आपको इसके अंदर चेक करनी है वो करनी है इसकी हेल्पिंग वर्ब, ठीक है। अब हेल्पिंग वर्ब अगर सही है देन फिर उसके बाद में आपको इसकी चेक करनी है वर्ब, और अगर वो भी सही है तो फिर आपको यहाँ पर चेक करना होगा इसका प्रीपोजिशंस, और फिर उसके बाद में भी अगर गलत है तो भैया इसका फिर क्वेश्चन ही गलत है। ऐसा ही होता है, क्योंकि मेनली क्या होता है कि इन तीन चार चीज़ों के अंदर ही एरर होते हैं, फिर उसके अलावा कुछ भी नहीं होता। तो अब हम लोग इस क्वेश्चन को देखना स्टार्ट करते हैं। अब ये क्वेश्चन है कि this delightful recipe must be keep your hunger pangs at the bay with it baked spice and oriental flavour. तो अब यहाँ पे हमें निकालना है कि इसके अंदर क्या एरर होगा। तो अब देखो यहाँ पर इसके अंदर सिंपल सा क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर आप जब इसको देखोगे तो आपको यहाँ पर दिखेगा, वो दिखेगा मस्ट। अब आपको पता होना चाहिए कि मस्ट हम लोग कहां पर यूज में लेते हैं। तो मस्ट हम लोग वहां पर यूज में लेते हैं जहां पर हमें क्या करना हो, किसी को ऑर्डर देना हो, या फिर हम लोग किसी का हमारे ना एक कंफर्म है कि भाई तुझे ये करना है, ऐसा होना ही चाहिए, तो उस केस के अंदर हम लोग क्या करते हैं, मस्ट को यूज में लेते हैं। अब देखो यहाँ पर क्या है, इस सेंटेंस के अंदर आप क्या कर रहे हो, यहाँ पर आप है ना किसी को ऑर्डर या फिर ऐसा कुछ कंपल्सरी वाली चीज नहीं कर रहे, आप यहाँ पर क्या दे रहे हो, अपना ओपिनियन दे रहे हो। तो जब कभी भी हम हमारा ओपिनियन देते हैं ना, तो उस केस के अंदर हम लोग क्या यूज में लेते हैं, मस्ट नहीं लेते, हम लोग बोलते हैं विल, कि ऐसा हो जाए। कि यहाँ पर हम लोग क्या बोल रहे हैं कि भाई तुम्हारी ये जो रेसिपी है वो तो अच्छी है, लेकिन अगर तुम ऐसा करोगे मेरे ओपिनियन में तो वो अच्छा रहेगा। तो इसीलिए हम लोग मस्ट को हटा करके यहाँ पर विल यूज में लेंगे और विल हो जाएगा इसका करेक्शन, मस्ट हो जाएगा इसके अंदर एरर। देन फिर इसके बाद में हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि होते हैं हमारे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट के अंदर। अब मेरे को इनका कंसेप्ट समझ में नहीं आता कि ये बनाया क्यों था, क्योंकि ऑनेस्टली बात है कि भाई ये सेंटेंस दिया फिर आप इसको अपने कन्वर्जेशन के अंदर लिख रहे हो, क्यों लिखना भाई, हम नहीं लिखना चाहते, पर ये नहीं समझते, हमें पढ़ने के लिए करना ही पड़ेगा बच्चों, फ्रस्ट्रेशन बहुत हो जाती है, लेकिन पढ़ना पड़ेगा।
अब इसके अंदर कहा गया है कि Abhilash and Neha had a conversation with the arguments of Neha dance academy और अब आपको रिपोर्ट करना है जो अभिलाष का क्वेश्चन है उसका, वो ये है कि is your best friend helping you in this venture, कि भैया तुम्हारा जो बेस्ट फ्रेंड है वो इस वेंचर के अंदर तुम्हारी हेल्प कर रहा है या नहीं। तो अब हम लोग स्टेप बाय स्टेप करेंगे। तो देखो ध्यान से मेरे साथ में करना, आपको हर एक चीज़ इसके अंदर अच्छे से समझ में आने वाली है। तो तो अब देखो यहाँ पर ध्यान से देखो इस क्वेश्चन के अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर क्या कर रहा है हमारा अभिलाष जो है वो क्या कर रहा है, अभिलाष क्या कर रहा है, नेहा से पूछ रहा है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, अभिलाष आस्क्ड नेहा, कि भैया उसने क्या करा, नेहा से पूछा। अब ये क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ पर जब कभी भी क्वेश्चन स्टार्ट हो इसके अंदर ये पूछ रहा है कि क्या तुम्हारा दोस्त हेल्प करेगा, तो हम लोग इसको कैसे करेंगे, आस्क्ड नेहा दैट आएगा और फिर इसके बाद में हम लोग लिखेंगे कि इफ, या फिर हम लोग लिखेंगे वेदर। अब हमने ये क्यों लिखा है कि क्या तुम्हारा, मतलब समझ रहे हो कि क्या वो हेल्प करेगा, तो हम लोग इसके अंदर इसको स्टार्ट करेंगे इफ, यहां पर योर जो है उसको हम लोग कन्वर्ट कर देंगे हर के अंदर, ठीक है। यहां पर ये जो योर है हमने इसको कन्वर्ट किया है हर के अंदर, क्योंकि यहां पर है पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि हमें इसके अंदर पॉइंट ऑफ व्यू उसका चेंज करना होगा, इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, योर को हर के अंदर चेंज करेंगे। योर बेस्ट फ्रेंड हेल्पिंग, अब देखो यहाँ पर ये जो वर्ब है आपको इसको चेंज करना होगा, क्योंकि ये तो यहाँ पर सिंपल प्रेजेंट के अंदर, लेकिन आपको इसको कन्वर्ट करना होगा पास्ट के अंदर। तो आप लोग यहाँ पर इसको क्या करोगे, यहां पर करोगे वॉज हेल्पिंग आएगा, ठीक है। ये हमने यहां पर हेल्पिंग वर्ब लगा दी, तो क्या करें, प्रेजेंट कंटिन्यूअस को हमने किसमें कन्वर्ट कर दिया, पास्ट कंटिन्यूअस के अंदर। फिर उसके बाद में यू इन दिस वेंचर, और यहाँ पर ये जो हमारा दिस है इसको हम लोग कन्वर्ट कर देंगे दैट के अंदर, और यहाँ पर इस तरीके से हमारे क्वेश्चन यहाँ पे खत्म होता है। देन फिर इसके बाद में हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जिसके अंदर कि हमें दिया हुआ है कि यहाँ पर भी डायलॉग हैं, दो डायलॉग दिए हुए हैं, डायलॉग बाजी बहुत ही ज़्यादा तगड़े वाली चल रही है। यहाँ पर शारा बोलती है कि why did you choose to participate in this internship program. वो पूछती है कि भाई तूने इस इंटर्नशिप प्रोग्राम में क्यों पार्टिसिपेट किया, तो वहीं पर ही जो शबनम है वो बोलती है I have convinced this program has an the potential to enhance my abilities, की भैया ये जो प्रोग्राम है, जैसे कि आप लोग भी करते होंगे कि यार मेरी है ना जो एबिलिटीज है उसको इससे इनहेंस मिले। अब देखो क्वेश्चन उसने क्या पूछा था, यहाँ पर जो सारा है उसका क्वेश्चन स्टार्ट होता है कि why did you choose to participate. तो अब हमने क्वेश्चन लिख लिया कि हमें इसको कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पर ध्यान से देखो क्या वाई के अंदर कोई कन्वर्जन होगा, यहाँ पर इसके अंदर कोई भी कन्वर्जन नहीं होगा। देन फिर इसके बाद में देखो डिड है, अब डिड क्या है, ये है सिंपल सा पास्ट के अंदर है, सिंपल पास्ट के अंदर है। तो अब हम लोग इसे किसके अंदर कन्वर्ट करेंगे, इसको कन्वर्ट करते हैं पास्ट परफेक्ट के अंदर। तो जब आप पास्ट परफेक्ट के अंदर कन्वर्ट करोगे तो यहाँ पर देखो शबनम है, शबनम क्या है, वो है लड़की, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर यूज में लेंगे शी, और फिर इसके बाद में यहाँ पर आ जाएगा हेड, और फिर उसके बाद में आगे क्वेश्चन एज इट इज हो जाएगा कि she had chosen to participate, ठीक है। सो, अब हमारे पास में आंसर क्या रहेगा, इसका आंसर आना चाहिए, वो आना चाहिए, कोई भी नहीं है, इसका आंसर ही नहीं है क्योंकि इसके अंदर वाई ही आ रहा है, तो यहाँ पर इसके अंदर करेक्शन होगा, ही की जगह पर यहाँ पर होगा वो शी, और इसीलिए इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास में सी ऑप्शन। और इसी के साथ में इस वीडियो को लाइक हो जाना चाहिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको ऐसी वीडियोस और मिलती रहे। अब इसके बाद में आता है हमारे पास में क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के अंदर हमें सिंपल सा क्या दिया हुआ है, फिल इन द ब्लैंक दिया हुआ है कि आपको इसको फिल करना है। तो अब हमारा क्वेश्चन इस तरीके से है कि a copy of plan is enclosed and फिर आपको दैट देन दिस में से बनाना होगा कि may be communicated to all the team leaders for compilation. तो अब हम लोग इसको किस तरीके से करेंगे, तो यहाँ पर देखो आप लोगों को पता होना चाहिए कि दैट हम लोग कहाँ पर काम में लेते हैं, देन हम लोग कहाँ पर काम में लेते हैं और दिस हम लोग कहाँ पर काम में लेते हैं। तो दैट हम लोग वहां पर काम में लेते हैं जहां पे कि जो ऑब्जेक्ट है वो तो हमारे पास, तो दैट हम लोग वहां पे काम में लेते हैं जहां पर कि जो ऑब्जेक्ट है जिसको कि हम लोग पॉइंट कर रहे हैं वो हमारे पास ना हो, वो थोड़ा दूर हो। जैसे कि यहाँ पर that's my friend Tom over there, तो मतलब क्या है कि हमारा जो फ्रेंड है वो हमसे थोड़ा दूर है, तो वहां पे हम लोग इसको काम में लेते हैं। और देन हम लोग वहां पर यूज में लेते हैं जहां पर कि हमें किसी टाइम को डिनोट करना हो, जैसे कि when I finished my study then I will go for playing football, या फिर जो भी आपका हो, जिसके अंदर की क्या होता है कि हम टाइम कर रहे हैं कि भैया ये हो जाएगा उसके बाद। तो यहाँ पर ये दोनों दोनों चीजें कैंसिल होती हैं, बचता है दिस। दिस को हम लोग वहां पर यूज में लेते हैं जहां पर कि जो हमारा सब्जेक्ट है वो हमारे पास में हो। तो यहाँ पर क्या है कि जो लेटर है वो आ चुका है और उसे हमें सर्कुलेट करना है, तो इसीलिए हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दिस, और ये इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाने वाला है। देन फिर इसके बाद में चलते हैं हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर, जिसके अंदर कि हमसे कहा गया है कि आपको एरर और करेक्शन निकालना है। वो ये है कि the company aimed at increasing the authorities in the area frequently visited by the clients. तो अब यहाँ पर मैंने क्या कहा था आपको, सबसे फर्स्ट में जो आइडेंटिफाई करना है वो करनी है इसकी वर्ब। तो जब आप इसकी वर्ब देखोगे तो वो क्या है, वो है एम्ड। अब एम्ड के अंदर जब आप देखोगे तो यहां पर ये क्या है, ये कंप्लीट हो चुका है और इसके अंदर हमें क्या कहा जा रहा है कि ऐसा हो चुका है, लेकिन यहां पर करंटली। अब देखो यहां पर इसको सिंपल सा हिंदी के अंदर समझो, एम्ड का मतलब क्या होता है कि वो चाहती थी कि मतलब ऐसा क्या हो गया, ये हो गया पास्ट के अंदर कि भैया वो चाहते थे कि हमारा बच्चा अच्छा ऑफिसर बने, लेकिन वो नहीं बना, चाहते थे। लेकिन अभी यहां पर क्या है कि the company aimed at increasing the authority, तो मतलब क्या है कि यहां पर वो चाहती है, अभी भी करंट प्रोजेक्शन है, तो यहां पर हम इससे क्या करेंगे, एमिंग आएगा इसका करेक्ट आंसर। और सिंपल सा ये समझो कि यार ज्यादा अगर समझ में नहीं आई ये बात तो ये समझो कि ये क्या है, ये है पास्ट के अंदर और हमें इसको किसके अंदर, तो हमें इसको कन्वर्ट करना होगा प्रेजेंट के अंदर, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात। तो हम इसे सिंपल सा प्रेजेंट के अंदर इसे कन्वर्ट कर देंगे। देन फिर इसके बाद में आता है हमारे पास में हमारा अगला क्वेश्चन।
देन फिर इसके बाद में आता है अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, जो कि क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसके अंदर की आपको एक एनालिटिकल रिपोर्ट दी हुई है, उसमें भी आपको एरर और करेक्शन निकालने हैं। देखा तीन क्वेश्चन आ चुके हैं, एरर और करेक्शन को अच्छे से कर लो, जिसके अंदर की टेंस, हेल्पिंग वर्ब और आपको प्रीपोजिशन का ध्यान रखना है। देन फिर इसके बाद में अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसके अंदर की आप लोगों को एक एनालिटिकल रिपोर्ट दी गई है, उसका कंक्लूजन आपको दिया हुआ है, जिसके अंदर की कह रहे हैं कि in the conclusion this study explores the associations among the short sleep pattern and overweight youngsters. कि यहाँ पर सिंपल से यंगस्टर की क्या प्रॉब्लम है, उनकी प्रॉब्लम ये है कि एक तो वो कम सोते हैं, दूसरा कि उनका ओवरवेट हो रहा है। जब कम सोओगे तो आपका ओवरवेट ही होगा, क्योंकि आप लोगों को वर्कआउट करने का टाइम नहीं मिलेगा, इसलिए ओवरवेट होगा। इसका हमारी इससे कोई भी रिलेशन नहीं है, लेकिन हमने क्या कहा था कि हमें इसको सिंपल से चेक करना है। तो इसके अंदर आप लोग देखोगे तो वर्ब सही भी सही जगह पर, लेकिन यहाँ पर जो हमारा प्रीपोजिशन है जो कि होगा यहाँ पर अमंग, वो एकदम से गलत हो गया। अब ये गलत क्यों हुआ भैया? क्योंकि अमंग हम लोग कहाँ पर यूज में लेते हैं? अमंग हम लोग वहां पर यूज में लेते हैं जहां पर हमारे पास में मोर देन टू, या बोल सकते हो कि मोर देन टू ऑब्जेक्ट्स हों। तो अब हम यहां पर दो बातों की थोड़ी बात कर रहे हैं, हम लोग सिंपल से किसकी बात करें, एक तो स्लीप पैटर्न की और ओवरवेट की। तो यहां पर सिंपल से क्या है, दो चीजें होती है। तो जब कभी भी दो चीजें होती है हम उसके लिए यूज में लेते हैं बिटवीन, और बी डब्ल्यू को हम लोग बोलते हैं बिटवीन। और आप लोग कमेंट करो इसकी फुल स्पेलिंग अगर आपको आती होगी, बहुत सारे स्टूडेंट इसके अंदर भी गलती कर देंगे, देखते हैं कि किस किस को इसकी फुल स्पेलिंग आती है। तो अब हमारे पास में आता है क्वेश्चन नंबर एट, जो कि आपको बहुत ही ज्यादा दिल से भावुक कर देने वाला है। तो भैया इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनना। तो अब देखो मेरा माइक भी मेरे पास में आकर के भावुक हो गया था। तो अब इसके अंदर कहा गया है कि the experience of nursing an injured bird left me grateful for knowing the importance of being kind and compassionate to all the creatures. तो भैया जो भी एक जैसे कि बर्ड थी वो हर्ट हो गई थी, तो उसको नर्सिंग करके उसकी हेल्प करके जो मेरे दिल को सेटिस्फेक्शन मिला ना, वो कहीं पे भी नहीं मिल सकता। जैसे कि मेरे को आप लोगों को सेटिस्फेक्शन मिलता है, एक रात पहले आपको याद आता है कि यार कल PAPER है, फिर आते हो ऐसी वीडियोस देखते हो जिससे मज़ा आता है और जिनमें आपको नॉलेज मिलता है, तो इसीलिए सब्सक्राइब कर लेना चाहिए ना। तो अब यहाँ पे हमें क्या है, ध्यान से देखो, अब इसके अंदर क्या हो रहा है कि वो यहाँ पर क्या वो चीज़ कंटिन्यू हो रही है, उसने ना अभी भी उसको क्या वो फीलिंग आ रही है। तो जब कभी भी ऐसा हो कि जहां पर हमारी कंटिन्यूअसली फीलिंग चल रही हो, तो देखो इसके अंदर क्या है कि इसके अंदर उसको है ना अभी भी कंटिन्यूअसली फीलिंग आ रही है कि भाई मैंने अच्छा काम किया, और वो दो तीन दिन तक रहती है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये कॉन्टिन्यूअस एक्शन हो रहा है। तो जब कभी भी कॉन्टिन्यूअस एक्शन हो तो हम लोग उसके लिए क्या यूज में लेते हैं, वो यूज में लेते हैं हम लोग यहाँ पर उसके लिए लेंगे फीलिंग, इसका एकदम से करेक्ट होगा। लेकिन अब आपके डाउट आएगा कि भैया ए वाला ऑप्शन तो सही होगा, एक बार बी वाला भी बता दो, इसके अंदर हैविंग फेल्ट का मतलब क्या हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि वो काम हो चुका, ठीक है, वो काम हो चुका और उसके बाद में नया काम स्टार्ट होने वाला है। तो वहां पर हम लोग क्या यूज में लेते हैं, हैविंग फेल्ट। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है हमारे पास में क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, जिसके अंदर कि आप लोगों को कहा गया है कि आपको रिपोर्ट करना है, डायलॉग दो लोगों के बीच में है, वेंडर बोलता है It is nice to see you sir. फिर इसके बाद में कस्टमर बोलता है yes indeed, unlike the last month I have been away for quite some time this month. अब देखो यहाँ पर सिंपल सा आपको पूरा पूरा दे दिया गया है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा आपकी हेल्प करने के लिए थोड़ा सा लिख के दे दिया, वो ये है कि the vendor greeted his customer respectfully and mentioned that he was pleased to see him and the customer answered in affirmative and explained that. अब हमें ये जो सेंटेंस इसको पूरा पूरा कंप्लीट करना है। तो देखो यहाँ पे अब हम किस किस चीज को चेंज करेंगे, तो सबसे पहले जो हमारा लास्ट मंथ है ना उसको हमें कन्वर्ट करना होगा। देखो अब मैं हर एक बात आप लोगों को इसके अंदर बताने वाला हूँ। लास्ट मंथ जो है उसको हम लोग कभी भी, जैसे कि टुमारो होता है तो हम लोग उसको बोलते हैं द डे आफ्टर टुमारो, तो लास्ट मंथ है तो हम लोग इसको बोलेंगे द नहीं लगाएंगे इसके आगे, हम लोग इसको लगाएंगे प्रीवियस मंथ, ठीक है। इसके लिए हम लोग क्या लगाएंगे, प्रीवियस मंथ। और दिस को हम लोग इसके अंदर किसके अंदर कन्वर्ट करने वाले हैं, दिस को हम लोग करेंगे यहाँ पर दैट में कन्वर्ट। और इसके अलावा यहाँ पे कुछ भी नहीं है, सिंपल से हम लोग जो पास्ट में करते आए हैं, जैसे कि हैव को हम लोग किसके अंदर कन्वर्ट कर देंगे, वो कर देंगे हेड के अंदर। और इसके अलावा इसके अंदर ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो कि आपको नहीं आती है। तो कमेंट करके इसका आंसर अभी के अभी आ जाना चाहिए कि भैया इसका आंसर ये सही होगा, जो भी सही करेगा उसको मेरी तरफ से गिफ्ट जरूर से मिलने वाला है। और फिर इसके बाद में चलते हैं हम लोग नेक्स्ट की तरफ, जो क्या आता है हमारा क्वेश्चन नंबर टेंथ, और इसी के साथ में हमारी Grammar कंप्लीट होती है। लेकिन दो क्वेश्चन एडिशनल हैं जो कि मान लो कि आपको कोई क्वेश्चन नहीं आया तो आप लोग वो कर सकते हो। तो यहाँ पर यह है क्वेश्चन नंबर टेंथ में हमें कहा गया है कि आपको फिल इन द ब्लैंक करना है। यहाँ पर कहा गया कि congratulations change makers, the regional competition awards have been announced and our school music club won the prize, ठीक है। सो देखो अब यहाँ पर क्या हुआ है कि हमारी जो स्कूल है वो प्राइज को जीत चुकी है, मतलब कि अभी अभी ये रिसेंटली के अंदर ये इवेंट हुआ है। जब कभी भी ऐसा होता है जहां पर कि हमारा इवेंट हो चुका होता है और वो रिसेंट वाला होता है, तो उस केस के अंदर हम लोग क्या यूज में लेते हैं, वहां पर हम लोग यूज में लेते हैं हैज और हैव, और उसके साथ में हम लोग लेते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। सो, हम लोग यहाँ पर हैज जो है उसको यूज में लेते हैं सिंगुलर के साथ में, और फिर उसके बाद में जो हमारा हैव है इसको हम लोग लेते हैं प्लूरल के साथ में। तो अब यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर क्या है, वो है सिंगुलर, तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर क्या यूज में लेंगे, वो लेंगे हैज, तो यहाँ पर आ जाएगा हैज वॉन। तो ये हो गया इसका एकदम से करेक्ट आंसर। देन फिर इसके बाद में चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ के ऊपर, जिसके अंदर कि आप लोगों को एक पॉइंट दिए हो जिसको कि कंप्लीट करना है। इसमें यह है कि the river runs through the veins, कि भैया जो रिवर है वो वेन्स के थ्रू जाती है, क्योंकि पोइट जो होता है वो हमेशा ऊट पटांगी बातें करता है। और इसके अंदर कहा गया कि the trees and mountains your name, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर आप बोलोगे विल कॉल आएगा, कॉल आएगा, हेड कॉल्ड आएगा या फिर कॉल्स आएगा। तो यहाँ पर सिंपल से देखो कि ये क्या है, ट्री है और माउंटेन है, तो ये क्या होगा, ये हो गया प्लूरल। तो प्लूरल के साथ में हम लोग क्या यूज में लेंगे, मैंने अभी अभी बताया था कि हम लोग बेस फॉर्म यूज में लेते हैं, तो इसीलिए हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कॉल। क्योंकि ये जो पोइम है, हमेशा बात याद रखना कि पोइम जो होती है वो लिखी जाती है प्रेजेंट के अंदर, तो इसीलिए हमारे पास में जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो रहने वाला है बी ऑप्शन, तो इसको लॉक कर दिया जाए। चला जाए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ होगा। इसमें हमसे कहा गया कि आप लोगों को सिंपल सा इसको कन्वर्ट करना है। अब मैं आप लोगों को इसको बताऊंगा और आप लोगों को इसका आंसर कमेंट करना होगा। देखते हैं कि कितने स्टूडेंट को ये वाली बातें अभी तक समझ में आई। लास्ट वाला क्वेश्चन एकदम से सही होना चाहिए। वो ये है कि the passengers will not reach the airport in order to avoid a fine equivalent to five percent of basic fare. तो यहां पर देखो मैंने आपको क्या समझाया था, वो समझाया था कि विल हम लोग कहां पर यूज में लेते हैं, जहां पर कि हमें ना हमारा ओपिनियन देना होता है, वहां पर कंपलसरी नहीं होता। लेकिन यहां पर क्या हो रहा है कि पैसेंजर को स्ट्रिक्ट ऑर्डर दिया जा रहा है कि भैया इसके बाद में अगर आओगे तो पांच परसेंट एडिशनल चार्ज लगेगा। तो विल हम लोग यहां पर यूज में नहीं लेंगे, तो हम लोग क्या यूज में लेंगे, यहां पर हम लोग लेंगे शुड, क्योंकि ये एक तरीके का क्या है, वो है ऑर्डर जो कि आपको मानना ही होगा। तो इसीलिए हमारे पास में जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो रहने वाला है शुड. एरर हो गया हमारे पास में विल और इसका करेक्शन हो गया हमारे पास में शुड. देन फिर इसके बाद में आता है हमारे पास में अगला क्वेश्चन जो कि आप लोगों को एग्जाम के अंदर बहुत ही ज्यादा हेल्प करेगा, क्योंकि मैं आप लोगों को इसके अंदर बताने वाला हूं ऐसे ट्रिक्स जिसकी वजह से आपको एग्जाम में फुल मार्क्स देने वाला हूं। तो भैया ये क्वेश्चन है हमारा। क्वेश्चन के अंदर कहा गया है कि आप है ना जो भी हो आप लोगों को है ना सिंपल सा इसमें ध्यान ही नहीं देना, ये सब बकवास जो भी यहाँ पर लिखा हो वो आप पढ़ लेना। मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट बातें बताता हूँ जिससे कि आपको एग्जाम के अंदर नंबर मिले। तो सबसे पहले आप लोगों को इसके अंदर क्या लिखना होगा, सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों का आएगा सेंडर एड्रेस जो कि होगा आपका, क्योंकि आप क्या कर रहे हो इसको सेंड कर रहे हो, जो कि आपको क्वेश्चन के अंदर दिया होगा। अगर नहीं दिया हो तो आप लोगों को कुछ भी अपने मन से बना करके लिख देना, रियल नहीं लिखना। जैसे कि आप एबीसी स्ट्रीट लिख सकते हो, दिल्ली लिख सकते हो, ऐसा कुछ भी आप रैंडमली लिख सकते हो। देन फिर इसके बाद में आपको एक लाइन का यहाँ पर स्पेस देना है, डेट आपको लिखनी है। डेट का फॉर्मेट यहाँ पर इस तरीके से रहेगा जैसे कि ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी जो भी डेट हो उसको, और फिर उसके बाद में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, ये इसका पैटर्न होता है। एक लाइन छोड़ करके जो यहाँ पर रिसीव करने वाला है, ठीक है, जो भी यहाँ पर रिसीव करेगा उसका हम लोग यहाँ पर एड्रेस लिख देंगे, जो कि यहाँ पर होगा। सबसे पहले जैसे कि अब हम लोग ये लेटर है ये लिख रहे हैं एमएलए को, तो यहाँ पर सबसे पहले उनका नाम, फिर उनका एड्रेस, फिर उसके बाद में वहाँ का जो भी सिटी कोड है, जिप कोड है, वो आप लोग इसके अंदर लिखोगे। तीन चीजें लिखनी होती है, सिटी, स्टेट और उसका जिप कोड, ठीक है। अगर नहीं पता है तो आप रैंडमली कुछ भी लिख सकते हो, इसके लिए मार्क्स डिडक्ट नहीं होते हैं। तो अब ध्यान से सुनो कि आप लोगों को ओपनिंग किस तरीके से करनी है। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट होती है ओपनिंग और दूसरी होती है क्लोजिंग। अगर ये दोनों सही ढंग से कर दी तो बाकी के लेटर में आप कुछ भी लिखो उससे इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं होता। तो सबसे फर्स्ट में आप लोगों को क्या लिखना है, सिंपल सा आप लोग अपनी बेसिक अंडरस्टैंडिंग से लगाओ कि आप लोग क्या बोल रहे हो कि आपको इकोलॉजिकल क्लब से लेकर के आपको कुछ बातें करनी है, तो आपका कंसर्न है ना इकोलॉजिकल क्लब को लेकर के।
तो आप उसी के रिगार्डिंग अपने व्यूज़, उसी के रिगार्डिंग अपनी जो भी सजेशंस वगैरह वो सब उसी में करने वाले हो। तो अभी उसी तरीके से आपको इसको सेंटेंस के अंदर फ्रेम करना है। तो हम लोग इसको इस तरीके से लिखेंगे कि this letter is written to express my concern about the environmental degradation in our city and suggest a solution that I believe could help in preserving and conserving the nature. मतलब सिंपल सा आपको ये लिखना है कि आपका लिखने का रीज़न क्या था। तो यहाँ पर आपने रीज़न बता दिया कि भैया मैं इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन को लेकर के बहुत ज़्यादा कंसर्न हूँ। दूसरा आपने बता दिया कि मैं इसका सॉल्यूशन आपको किस तरीके से दूंगा। तो जैसे इसको पढ़ेगा वो तो उसको लगेगा कि हाँ यार इस लेटर को मेरे को पूरा पढ़ना चाहिए। देन फिर इसके बाद मैं कहा कि I believe that forming a ecological club and appointing eco minister in our city can be aid to this endeavour. कि भैया ये जो आप लोग मैं आपको बता रहा हूँ तो इससे क्या होगा कि हमारे एनवायरनमेंट को बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी, हमारी सिटी के अंदर हमें ऐसे लोगों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देन फिर इसके बाद में इसकी क्लोजिंग लाइन देखना वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, वो ये है कि madam you requested to kindly consider the suggestion to ensure a better prevention and conservation of nature. तो भैया सिंपल सा आपने कहा है, आप उनसे क्या करो, रिक्वेस्ट करते हो। हमेशा एक बात याद रखना कि आप कभी भी उनको ऑर्डर नहीं करोगे, आप लास्ट के अंदर लिखोगे कि मैम मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इसको एज सुन एज जितना जल्दी हो सके उसको कर सके। तो आपको यहाँ पर हेल्प चाहिए, तो आप उसके अंदर कह रही हो कि आप मेरी सजेशन को मानिए और ज़्यादा जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप इस काम को स्टार्ट कीजिए। अब एग्जैक्टली ऐसा नहीं होगा क्योंकि ये जो पूरी पूरी लैंग्वेज है बुकिश लैंग्वेज है, कभी भी बुकिश लैंग्वेज के फुल मार्क्स नहीं मिलते। हमेशा जो आप लोग इंसान हो तो इंसान बन करके ही अपने एक्सप्रेस लिखा करो, गलत होता है ज़्यादा से ज़्यादा, उसके अलावा कुछ भी नहीं होता, लेकिन जो इंसानी लैंग्वेज होती है बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। हाँ, और एक और बात, हर एक का सोचने का तरीका अलग-अलग होता है, इसलिए सभी के आंसर्स अलग-अलग होते हैं। देन फिर हमेशा बात याद रखना कि एक आप लोगों को सिंपल सा Formal Letter रहेगा और जो दूसरा लेटर रहेगा वो रहेगा आपका Letter to editor का। अब इसके अंदर आप लोगों को क्या बना देगा, अरमान खान। तो जो भी हो उसको आपको क्या करना है, अंडरलाइन कर लेना है, क्योंकि एग्जाम के अंदर क्या होता है कि कई बार हम भावुक होकर के अपने सिग्नेचर कराते हैं, अपना नाम लिखाते हैं, जो कि हमें नहीं करना है। उसी के साथ में आपको जो भी डेजिग्नेशन, जो भी पोस्ट दिए हुए वो आपको यहाँ पर करना है। तो यहाँ पर आपको दिया गया कि आप स्कूल कैप्टन हो उज्जवल अकेडमी के, यहाँ पर उसका पूरा पूरा एड्रेस दिया हुआ है जो कि आपको ध्यान में रखना है। देन फिर इसके बाद और फिर इसके बाद में कहा गया है कि you believe that the language can help a bridge regional divides and promote unity. आपका मानना यह है कि जो रीजनल लैंग्वेज होती है इससे यूनिटी को प्रमोट होता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल के लिए आप लोग कहीं से भी होंगे, ठीक है, जैसे कि अब मैं मान लेता हूँ कि अब मेरे यहाँ पर क्या है, हम मैं जैसे कि मैं राजस्थान से हूँ। अब राजस्थान के अंदर बेसिकली कौन सी भाषा होती है, वो होती है मारवाड़ी। अब मारवाड़ी के अंदर क्या होता है कि जैसे कि जब बच्चा पैदा होता है वो क्या होता है कि एक से डेढ़ साल के अंदर अंदर वो है ना ठीक ठाक सा बोलने लग जाता है, मतलब कुछ भी चीज़ें सीखने लग जाता है, और दो साल तक वो ऐसे सेंटेंस बनाने लग जाता है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, वर्ड्स को मिला करके वो सेंटेंस बनाने लग जाता है। तो क्या होता है कि जब रीजनल लैंग्वेज के अंदर उसको कोई भी चीज़ सिखाई जाती है तो उस चीज़ को सीख जाते हैं। तो वही बात इसके अंदर भी कही गई है कि जो रीजनल लैंग्वेज होती है, जब कभी भी जैसे कि अब मैं अगर मान लो कि इधर अदर स्टेट के अंदर हूँ और मान लो कि मैं हूँ कर्नाटक में, ठीक है, अब कर्नाटक के अंदर अदर लैंग्वेज है, लेकिन यहाँ पर क्या है कि अगर मेरे को वहाँ पर कोई मेरी लैंग्वेज वाला आदमी मिलेगा तो एक तरीके से हम दोनों की यूनिटी अच्छी होगी, हम लोग अच्छे से बात कर पाएंगे। तो यहाँ पर यही है कि सिंपल सा आप यहाँ पर ये चाहते हो कि जो रीजनल लैंग्वेज है उसका कुछ ना कुछ आपको इंतजाम करना चाहिए। तो वही यहाँ पर इसके अंदर दिया गया है। तो सिंपल से हम लोग इसकी स्टार्टिंग भी उसी तरीके से करेंगे, जो हमारा फॉर्मेट है वही कि सेंडर एड्रेस, फिर उसके बाद में हमारा आ जाएगा यहाँ पर रिसीवर, अ, मतलब डेट, फिर उसके बाद में यहाँ पर जो रिसीवर एड्रेस है वो, फिर इसके बाद में सब्जेक्ट। सब्जेक्ट ये है कि introduction of an the online regional language learning programme. आप लोगों का सजेशन रहेगा कि सर ये मेरा सजेशन है कि आप लोग इसको इस तरीके से करते हो, तो आप इसको स्टार्ट करेंगे dear sir, as someone who believes that the language can help a bridge regional divides and promote unity. तो आपने सबसे पहले यहाँ पर देखो क्या स्टार्टिंग करी, इसके अंदर स्टार्टिंग इस तरीके से हुई है कि मैं एक ऐसा आदमी हूँ जो कि ये मानता हूँ कि जो रीजनल लैंग्वेज है उनसे कि यूनिटी को प्रमोशन मिलता है, मतलब यूनिटी प्रमोट होती है। And I am writing to suggest the introduction of an online regional language learning programme in our city to help recently relocated residents of all the ages establish a healthy rapport with the local resident and promote mutual understanding. अब इसके अंदर देखो आपको इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं दिया हुआ है, तो आपने यहाँ पर अपने दिमाग से बनाया है कि आपके जो स्टेट है उसके अंदर जो दूसरे रेजिडेंट आए हैं उनको हेल्प मिले, तो इसीलिए रीजनल लैंग्वेज आप ऑर्गेनाइज करना चाहते हो। ये आपका सजेशन, आपने पहले पैराग्राफ में बता दिया कि आप क्यों इसको लिख रहे हो, आपका क्या मोटिव है और किस तरीके से इसका सॉल्यूशन आपको मिलने वाला है। फिर इसके बाद में इसकी क्लोजिंग लाइन वही रहेगी कि आपको इनसे रिक्वेस्ट करनी होगी कि I hope that publishing of this letter in columns of your daily shall urge the community to support the programme for this potential to bring the people together and promote the language proficiency and foster in a sense of brotherhood. तो सिंपल सा आपने यहाँ पर कहा है कि ये जो मेरा कंसर्न है इसको अगर आप अपने PAPER के अंदर पब्लिश करोगे तो इससे जो कमिटी है उसको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो आप क्या कर रहे हो यहाँ पर, एक तरीके से आप उनको बता रहे हो कि आपको ये ऐसा क्यों करना चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा लेटर पढ़ोगे तो ये सब आपका एकदम से सही हो जाने। अब इसके बाद में जो नया तरीके का क्वेश्चन है वो है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। इसके अंदर कहा गया है कि tertiary of class, uh, tenth is contesting the post of an the junior school captain in upcoming student council election. Given below is her character, जैसे कि उसका नीचे दिया गया है कि वो किस तरीके की है। अब देखो यहाँ पर क्या क्या कैरेक्टर उसके बारे में बताया गया है कि is average in academic performer, कि मतलब ठीक ठाक है पढ़ने में, ज़्यादा पढ़ने में ध्यान नहीं है, लेकिन maintains the discipline and study routine, लेकिन उसका डिसिप्लिन है, स्टडी रूटीन वो मेंटेन रखती है। Focus on the excellent outcome, वो आउटकम के ऊपर फोकस करती है। Exhibits the good decision making skills के वो डिसीजन बहुत ही ज़्यादा अच्छे ले लेती है, हाथों हाथ डिसीजन ले लेती है। थ्राइव्स ओनली ऑन अप्रिशिएशंस, फिर उसके बाद में believe in all and all for all, मतलब उसका मानना यह है कि सभी को सभी की मदद करनी चाहिए और हर एक के लिए हर कोई अवेलेबल होना चाहिए। And helps her peer in the difficulties academic और पर्सनल। सिंपल सी वो जो भी अपने दोस्त होते हैं, कलीग्स होते हैं, उनकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है अकेडमिक लेवल पर, नॉन अकेडमिक पर, पर्सनल पर। फिर उसके बाद में is less impulsive but highly sensitive, वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है, उसको अगर कुछ भी कह दोगे तो रोने लग जाएगी, ऐसा कुछ होता है लड़कियों का।
अब देखो यहाँ पर लेकर के कुछ भी मत, अ, मतलब जज मत करना, लेकिन बाय the way हमने यही देखा है कि लड़कियाँ रो जाती है, लड़के नहीं रोते, जो कि एकदम से गलत है। लड़के रोते तो हैं लेकिन वो किसी को दिखा नहीं पाते। देन फिर इसके बाद में आता है work hard to achieve goals. वो हार्ड वर्क करती है अपने गोल्स को अचीव करने के लिए। तो सिंपल सा आपको यहाँ पर उसके बारे में एक पैराग्राफ लिखना है 120 वर्ड्स के अंदर। आपको उसकी ये जो कैरेक्टर है इसको एनालाइज करके लिखना है। और यहाँ पे दो चीज़ें दी गई हैं कि या तो आप उसको सपोर्ट करो या फिर आप उसके अगेंस्ट में जाओ। आप इन दोनों में से कोई सा भी करते हो, आपको इसकी चॉइस दी गई है। तो अब हम लोग एक बार सपोर्ट वाला देख लेते हैं, फिर इसके बाद में अगेंस्ट वाला तो आप खुद से देख लीजिएगा। तो अब हमारे पास में जो सपोर्ट वाला है वो इस तरीके से रहेगा कि सपोर्टिंग हम उसको क्यों सपोर्ट करना चाहते हैं। As a responsible student voter I believe that Tarshing possess a necessary traits to be a excellent school captain. तो सिंपल सा जब कभी भी आप किसी को सपोर्ट करना चाहते हो तो आप तो सबसे पहली लाइन तो यही लिख देना कि भैया मैं इसको सपोर्ट इसलिए करना चाहता हूँ क्योंकि जो भी एक क्वालिटी होनी चाहिए वो सब क्वालिटीज इसके अंदर हैं। Her disciplined study routine and hard work ethics indicates her ability to prioritize and manage the time efficiently. तो सबसे पहले आपने यहाँ पर पॉइंट ये लिखा है कि ये जो इसका स्टडी करने का रूटीन है और ये जो हार्ड वर्क करती है, इसके वजह से क्या होता है कि अपने काम को, अ, मतलब प्रायोरिटाइज कर पाती है और अपनी जो टाइम है उसको एफिशिएंटली मैनेज कर पाती है, जिस वजह से स्टडी भी कर पाती है, काम भी कर पाती है। And is, is less impulsive but sensitive, focuses on the excellent outcome of her task assigned to her, demonstrating and decision making skills. तो यहाँ पर सिंपल सा ये बता रहा है कि वो सेंसिटिव तो है लेकिन वो अपने जो गोल्स हैं उनके ऊपर फोकस करती है, वो ये फोकस करती है कि उसके जो आउटकम हो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हों। तो ये यहाँ पर दिखाता है कि वो एक बहुत ही ज़्यादा उसकी गुड डिसीजन मेकिंग स्किल्स है जिस वजह से ये हो पाता है। And additionally her willingness to keep peers in academic and personal. तो आप सिंपल सा लास्ट के अंदर ही कहना चाहते हो कि लास्टली मैं एक बात और कहना चाहूँगा एडिशनली कि वो जो हेल्प करती है लोगों की, जिस वजह से उसको ज़रूर से कैप्टन बनना चाहिए, ये सब बातें। फिर इसके बाद में आता है कि difficulties highlights her empathic and caring nature and furthermore treasuring believes one for all and all for one. ये जो पॉलिसी आपको इसको ज़रूर से लिखना है, जैसे कि कोई भी अगर आपको इंपॉर्टेंट बात दी गई हो तो आपको उसको ज़रूर से वहाँ पे हाईलाइट करना है। देन फिर इसके बाद में यहाँ पे लास्ट जो सेंटेंस है वो यहाँ पर रहेगा कि आप लोग इन रीजंस की वजह से उसको करना चाहते हो, तो for these reasons I believe she has an the potential to be a good school captain and I support her candidature. मतलब कि सिंपल सा भैया वो जो कैंडिडेट है उसको मैं इन्हीं रीजंस की वजह से सपोर्ट करना चाहता हूँ। तो दो बातें हमेशा याद रखना, एक तो ओपनिंग लाइन और क्लोजिंग लाइन। और जब भी ओपनिंग करो तो आपको इस तरीके से वही लाइनें पहले लिखनी जिनका कि आपको 100% श्योर हो कि वो सब चीज़ें सही हो। अब देखो इसके बाद में इसका सेकंड पार्ट दिया गया है जो कि फाइव बी है। अब की बार जितने भी आप लोगों को क्वेश्चंस दिए गए हैं वो इस तरीके से दिए गए हैं कि आप लोगों को इनको एनालाइज करना है, सपोर्ट करना है, फिर इनका अगेंस्ट के अंदर जाना है। तो अब इसी तरीके से हमारा ये वाला क्वेश्चन है, इसके अंदर हमसे कहा गया कि as a captain of the school cultural club you have been asked to study the given itinerary provided by the tour organisation vendor. कि आपको सिंपल सा जो वेंडर है उसने आपको ये सब दिया है कि भैया ये हमारा टूर प्लान है, तो उसको लेकर के आपको सब चीज़ें बतानी है।
और इसका पूरा पूरा आपको एनालिसिस दिया गया है कि 22 नवंबर को ये होने वाला है, 23 नवंबर को ये होगा, कितना टाइम लगेगा, तो ये सब आपको डेटा गिवन है। तो अब हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम, हम लोग इसकी स्टार्टिंग इस तरीके से करेंगे। A thorough analysis of an itinerary provided by the tour organisation vendor reveals that the tour proposal should be accepted. Simple सा पहले आपने जैसे कि पहले वाले सेंटेंस के अंदर हमने कहा था कि भैया इसके जो नेचर हैं, इसके जो कैरेक्टर ट्रेट्स हैं, उसको देख करके हम लोग ये बोलते हैं कि इसको एक्सेप्ट किया जाना चाहिए। तो उसी तरीके से आप इसके अंदर भी पहली लाइन यही लिखोगे कि भैया इन्होंने जो हमें प्रोवाइड किया गया है उसके अकॉर्डिंग हम लोग ये कहना चाहते हैं कि इसको ज़रूर से ही एक्सेप्ट करना चाहिए। देन फिर इसके बाद में नेक्स्ट ही है कि it is an the well plan and includes an array of an the educational activities for the student. फिर इसके बाद में आगे लिखा हुआ है कि the inclusion of an the visit to an the Bharat garden, और फिर उसके बाद में कहाँ कहाँ पर ये जाने वाले, तो वो सब चीज़ें आपको यहाँ पर लिखनी है। और इसके अंदर आपको एक चीज़ और ज़रूर से इंक्लूड करनी है, जैसे कि अगर आप कोई भी डेटा इसके अंदर अगर लिखो, जैसे कि आप डेटा लिख रहे हो तो उस डेटा को क्या करना है आपको वहाँ पर करना है इसको हाईलाइट, जिससे कि क्या होगा कि सीधा क्या होता है कि जब कभी हम किसी भी डेटा को हाईलाइट करते हैं ना तो वो एक अच्छा इंप्रेशन डालता है। और ये एक पेपर प्रेजेंटेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि अगर आपके पास में कोई भी डेटा हो किसी भी आंसर के अंदर, चाहे से वो लिटरेचर हो, Grammar हो, राइटिंग हो, आपको उसके अंदर ज़रूर से उसको इंक्लूड करना चाहिए। और फिर इसके बाद में ये सब आप लोग इसको पढ़ सकते हो, लेकिन इसका जो लास्ट वाला है वो बहुत ही ज़्यादा, इसकी क्लोजिंग लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो इस तरीके से रहने वाली है हमारी कि the complimentary staff provided for the every twenty students further adds to the security to the student, therefore the tour proposal for the educational trip should be approved. और आपका कहना यह है कि भैया यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री स्टाफ रहेगा ट्वेंटी स्टूडेंट्स के लिए, उनकी सिक्योरिटी का पूरा पूरा इंतजाम रखा जाएगा और इसीलिए ये जो प्रपोजल है इसको एक्सेप्ट किया जाना चाहिए। ठीक है, बड़ा ही सिंपल है, दो चार मैं आप लोगों को प्रैक्टिस भी करवाऊंगा तो वो वीडियोस आपको कैसे पता लगेंगे, सब्सक्राइब करके। ठीक है, अब आता है हमारा रीडिंग सेक्शन। अब देखिए रीडिंग सेक्शन के अंदर ये बात ज़रूरी नहीं होती कि आपको हर एक वर्ड का मतलब पता हो। अगर आपको कुछ वर्ड्स का मतलब भी नहीं पता है तो आपको उसके सेंटेंस के अकॉर्डिंग उसको फ्रेम कर सकते हैं। ठीक है, सो अब हमारे पास में देखिए इसका पैराग्राफ कुछ इस तरीके से रहने वाला है कि as a high school student studying a poetry can be a roller coaster ride, and this journey is punctuated by the moments of the profound appreciation for the simpler pieces and intermittent frustrations with more complex words. अब देखो आपने एक ही लाइन में आपको इसका मतलब समझाता हूँ, वो ये है कि भैया इसके अंदर as a high school student आपकी इतनी ज़्यादा अभी आपने डेवलपमेंट हुई नहीं है, आप इतनी ज़्यादा चीज़ों को जानते नहीं हो, तो आप लोगों के लिए पोइम पढ़ना एक रोलर कोस्टर राइड हो सकती है। अब वो कैसे? वो ऐसे कि ये जो जर्नी है ना ये पंचुएटेड होती है moments of the profound appreciation की। यहाँ पर छोटी छोटी जो चीज़ें इनको बहुत ही ज़्यादा बढ़ा चढ़ा करके बताया जाता है, जैसे कि सिंपलर जो चीज़ें जिनको कि हम लोग आराम से बता सकते हैं लेकिन उनको बढ़ा चढ़ा करके बताना, और उसी के साथ में इससे क्या होता है कि फ्रस्ट्रेशन आ जाती है, रुक रुक कर फ्रस्ट्रेशन आती है, समझ में नहीं आता था और फ्रस्ट्रेट हम होने लग जाते हैं। तो ये है पोइट्री को लेकर के। अब जैसे कि इसके अंदर कुछ वर्ड्स हैं, मैं आप लोगों को एक वर्ड यहाँ पर ढूंढ करके बताता हूँ, वो ये है, वो है ये डेसिफर। अब डेसिफर का मतलब क्या होता है? डेसिफर का मतलब होता है कि टू अंडरस्टैंड द मीनिंग जो कि पोइट कहना चाह रहा है। अब जैसे कि मान लो कि मैं कोई भी बात कह रहा हूँ, अगर मैं हिंदी के अंदर बोलूँगा तो आप समझ जाओगे, लेकिन अगर मैं जर्मन लैंग्वेज के अंदर बोलूँगा आप नहीं समझ पाओगे। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी हो रहा है कि जो पोइट है वो चाहता है कि आप उसकी वही बात समझो जो कि वो कहना चाह रहा हो। तो इसीलिए पोइम जो है उसको समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और हम इसको पढ़ने में बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आप इसको ज़रूर से पढ़िएगा। अब देखो, अगर आपने पढ़ा होगा तो आप लोग इसका आंसर कमेंट करके बताओगे। अगर आपने बस सिंपल सा ऐसे ही तुक्का मारा ना तो फिर देख लेना अच्छी बात नहीं होगी। कमेंट करके बताना कि भैया हमारा आंसर ए है, बी है, सी है या फिर डी है। जिसका भी सही होगा उसको मेरी तरफ से एक हार्ट मिलेगा। लेकिन मैं उससे पहले आप लोगों को बता देता हूँ, सिंपल से इसका सार ये है कि हमारी जो पोइम होती है उनको पढ़ना एक आम आदमी के लायक बात नहीं होती, क्योंकि इसके लिए क्या होता है, आपको इंटेलेक्चुअल होना पड़ता है, आपको उसका समझना होता है कि भाई ये चीज़ ऐसी है तो क्यों है, आपको इंटेलेक्चुअली खुद से क्वेश्चन करने होते हैं, आपको उसको बहुत ही ज़्यादा डिटेल के अंदर उस चीज़ को समझना होता है। तो अब उसी के बेसिस के ऊपर आपको बताना है कि यहाँ पर जो हमारा ऑथर है वो क्या बोलता है पोइट्री को लेकर के। अगर आप इसको पढ़ोगे, थॉरली पढ़ा होगा, तो आप लोगों के में से मैक्सिमम स्टूडेंट्स का आंसर रहने वाला है वो रहने वाला है ए। अगर आप बस और बस इस पैराग्राफ को पढ़ करके आए होंगे तो, क्योंकि आपने पहले में ही देख लिया कि भैया जो उसको फ्रस्ट्रेटिंग लगती है तो फ्रस्ट्रेटिंग इसका आंसर होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आप इसको थोड़ा सा नीचे पढ़ोगे तो आपको पता लगेगा कि इसका आंसर क्या है। ठीक है, अब देखते कितने स्टूडेंट इसका सही आंसर देते हैं। देन फिर इसके बाद में अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल क्वेश्चन है, भैया मेरे को तो समझ में नहीं आया कि क्यों दिया इसके अंदर। इसमें पूछा गया है कि solving a riddle what was intended, then playing a Sudoku is a better option, one to lead ponder, its obscurity was a goal. तो भैया सिंपल से इसका कहना ये है कि अगर हमसे पजलें ही सॉल्व करवानी थी तो इससे अच्छा तो हम लोग ये करते, पोइट्री की पढ़ने की बजाय हम सुडोकू खेल लेते। भैया अगर आप लोगों को हमें अगर यही गोल था तो इससे अच्छा तो हम यही खेल लेते। ये बात है इसके कहने का। तो आप यहाँ पर देखो, जब कभी भी हम किसी को कुछ भी बोलते हैं, जैसे कि आपकी मम्मी आपको टोन मारती होंगी, है ना, बहुत बार, कि तो वो जो टोन होता है ना वो क्या होता है, वो सरकेस्टिक होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर सिंपल से क्या कर रहा है, जो ऑथर है वो पोएट जो लिखने वाला है उसको क्रिटिसाइज कर रहा है कि भैया अगर यही तेरा मकसद था तो इससे अच्छा तो हम लोग सूडोकू खेल लेते ना। तो ये क्या है, यहाँ पर क्या है, ये है टोन है सरकेस्टिक। अब इसके अंदर अगर मैं आपको ये पढ़ करके समझाऊंगा तो ये बेवकूफ़ी होगी। बेवकूफ़ी इसलिए होगी क्योंकि हर एक स्टूडेंट का लिखने का आंसर का तरीका अलग होता है। अब इसमें इन्होंने क्या लिखा है कि the statement if solving a riddle was in the intended then playing a sudoku is a better option suggest that writer is not impressed by the level of a complexity in a some poetry. भैया सिंपल सा हमारा जो ऑथर है उसका कहना ये है कि ये जो हमारा जो पोइट होते हैं जो कि लिखते हैं इनको, तो भैया इनको इतनी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बनाने की क्या ज़रूरत है। तो वही ऑथर इसके अंदर बातें कह रहा है। फिर उसके बाद में additionally the phrase leads to the ponder if obscurity was a goal implies that the writer believes that poet may be intentionally make their words difficult to understand. ये बात ज़रूर से हो सकती है कि जो हमारे पोइट हैं वो जानबूझ करके ऐसे वर्ड्स लाते हैं जिससे कि हम लोग उनको समझ ना पाएँ और हमें उसके अंदर डिफिकल्टी हो। तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पूरा पूरा सरकास्टिक टोन है, दो इसके आंसर दिए हुए हैं। तो हमारा जो मैक्सिमम सही आंसर है वो है ये क्रिटि-, अ, सरकास्टिक टोन वाला। देन फिर इसके बाद में हमारे पास में अगला क्वेश्चन आता है जिसके अंदर कि हमें कहा गया है कि आपको इसको कंप्लीट करना है सेंटेंस को। The author uses a vivid imaginary in a paragraph 3, such as curl up in a ball and cry and jump up and jump down with the joy, greatly affects the reader because. अब ये आप कैसे इसको आंसर करोगे? इसमें कहा गया है कि भैया ऊपर कूदना नीचे कूदना खुशी के साथ में ये कैसे हो सकता है। तो जब कभी आप पोइट्री पढ़ते होंगे तो उसके अंदर कुछ कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनको क्या ना आपको ना रोलर कोस्टर होता है, आपको गूज बम्स उनसे आने लग जाते हैं। तो वही यहाँ पर है कि ऐसे वर्ड्स जिनको कि हम लोग आसानी से रिलेट कर पाएँ और वो एक रिदम भी बजे तो हमें उनसे में गूंज आती है। अरे यार क्या बोला मैंने कि जब कभी भी वो रिदम के अंदर गूंजते हैं तो उससे हमें गूज बम्स आते हैं। तो अब यहाँ पर यह आता है कि इसको हम लोग इस तरीके से करेंगे, वो ये है कि it creates a powerful emotional impact and enhances the reader understanding of intensity of emotion that can be conveyed through a poetry. तो भैया सिंपल सा उसका कहना यह है कि इससे एक पावरफुल इमोशनल इंपैक्ट होता है जिससे कि जो रीडर की अंडरस्टैंडिंग है वो बढ़ पाती है। जब कभी भी आप ऐसा करते हो, अ, कि उसके इमोशंस को अगर आप ट्रिगर कर पाते हो तो उसके समझने की शक्ति ज़्यादा बढ़ती है और उसी के साथ में इंटेंसिटी ऑफ द इमोशन है उससे उसकी पोइट्री जा पाती है। देन फिर इसके बाद में इसका फोर्थ क्वेश्चन है जिसके अंदर कि हमें एंटोनिम्स निकालने हैं। तो मैं आप लोगों को इनमें इसके मतलब बता देता हूं जिससे कि आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख रखा है आप लोगों के लिए क्योंकि ये वर्ड्स के मीनिंग आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे फर्स्ट है कि इंटरव्यूइंग और ऑफ पुटिंग। इंटरव्यूइंग का मतलब होता है क्यूरियस करना। आपको क्यूरियोसिटी होती है ना कि ये चीज़ें कैसे होती है, जैसे कि स्पेस को लेकर के होती है, मेरे को बहुत ज़्यादा होती है। एक तो हॉरर चीज़ों को लेकर के, हॉरर जो कहानी होती है उनको लेकर के, स्पेस को लेकर के और चीज़ें कैसे काम करती है, इन चीज़ को लेकर के मैं ना हर किसी से कुछ भी पूछने लग जाता हूँ। और फिर उसके बाद में ऑफ पुटिंग का मतलब होता है बोर कर देना, जैसे कि आपके जो सिबलिंग्स होते होंगे वो आपको बोर करते हैं ना, छोटे बच्चे, उसी तरीके से बोर कर देते। तो अब इसके अंदर जो सेकंड पॉइंट है, सेकंड वाला ये है कि डेसिफरिंग और इंटरप्रिटेटिंग। जैसे कि मैंने आपको उसके अंदर बताया था, डेसिफर का मतलब ये होता है कि वो मतलब समझना जो वो समझाना चाह रहा है, और इंटरप्रिटेटिंग का मतलब ये होता है वही समझना जो हम खुद से समझना चाह रहे हैं। तो ये एकदम से एक जैसी बातें हैं, ज़्यादा उसके अंदर एंटोनिम नहीं है। देन फिर इसके बाद में अप्रिशिएट और अप्लाउड। अप्रिशिएट का मतलब होता है तारीफ करना और अप्लाउड का मतलब होता है वो भी अप्रिशिएशन ही होता है एक तरीके का।
लेकिन यहाँ पर आता है सिंपल और चैलेंजिंग, ये इसका एकदम से करेक्ट आंसर हो गया है हमारे पास में। सिंपल और एक तरीके का है वो है कॉम्प्लेक्स, तो इसीलिए हमारे जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो रहने वाले सी, इमोशन और फीलिंग एक जैसी चीज़ें होती हैं। देन फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि कंप्लीट द सेंटेंस। अब आपको इसको कंप्लीट करना है, वो ये है कि we can say that the author tone becomes more neutral and objective when discussing the weird poems compare to the other poet because. अब, अब यहाँ पर ध्यान से देखो, यहाँ पर जो हमारा ऑथर है, पहले अगर आपने उसकी टोन देखी तो वो बोल रहा है कि फ्रस्ट्रेटिंग होती है, वो कॉम्प्लेक्स वर्ड्स को क्यों यूज़ में लेता है, इससे अच्छा तो वो आसान हमें दे सकता था, हमें सूडोकू खेल लेना चाहिए, ये करने लगे। लेकिन अब उसका दोगलापन देखो, वो ये बोल रहे हैं कि ठीक है पोइट है ना, वो ठीक करता है, ठीक तरीके की पोइम लिखता है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया उसका दोगलापन। वो इसको समझ ही नहीं, नहीं देना चाहता कि हम क्या करना चाह रहे हैं, ठीक है, ये समझ रहे हो मेरी बात। और फिर इसके बाद में यहाँ पर सिंपल सा ये है कि यहाँ पर the author acknowledge that the weird poems can be off putting but also appreciate their uniqueness and the challenges they present to readers. Simple सा उसका मानना ये है कि कुछ ऐसी वियर्ड पोइम होती है जिनको पढ़ने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है और कुछ कुछ होती है जो कि चैलेंजिंग भी होती है, जिससे कि क्या होता है कि उनकी यूनिकनेस होती है। अब याद आई मेरे को पोइम, वो ये थी हरिवंश राय बच्चन जी की पोइम ये थी कि लहरों से डरकर कभी नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, ठीक है। तो इसी तरीके से ये पोइम है। लेकिन ये छठा क्वेश्चन फिर से दिमाग खराब कर रहा है, वो ये है कि based on the reading of the passage examine in about 40 words how studying a poet can be exploring a new city. अब मेरे को इस क्वेश्चन का मतलब ज्यादातर समझ में नहीं आया, तो सिंपल सा मैं आप लोगों को बोल रहा हूं। तो अब इसका आंसर देखो किस तरीके का, इसका आंसर ये है कि just as exploring a new city requires an open mind and willingness to embrace the unaccepted and studying a poem requires an openness to the different style and approaches, a willingness to be challenged and surprise what you find. अब देखो इसके अंदर क्या है, इसके अंदर बात यह है कि जैसे कि जब कभी आप एक नई सिटी एक्सप्लोर करने के लिए जाते हो, वहां पर आपको अपना माइंड ओपन रखना होता है, आप चैलेंजेस के लिए रेडी होने चाहिए कि आपको क्या-क्या चैलेंजेस वहां पर देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपको लैंग्वेज वहां पर समझ में नहीं आएगी, आपको फूड वहां का अच्छा नहीं लगेगा, आपको वहां के लोगों से बात करने में दिक्कत होने वाली है। तो यही बात है, यही पोइम के अंदर भी कहा गया है। तो इसी तरीके से आपको इस पॉइंट से सोचना था कि भाई सिटी को घूमना और पोइम का क्या रिलेशन हो सकता है, तो वो यही रिलेशन की बात कर रहा था। सो, अब हम लोग आ चुके हैं इंग्लिश के सबसे बड़े पार्ट के ऊपर, जो कि है हमारा लिटरेचर को लेकर के। अब देखो लिटरेचर को लेकर के मैं आपको एक छोटी सी सजेशन देना चाहूँगा कि आपको लिटरेचर को अगर अच्छा करना है ना तो आप स्टार्ट करो अपने लॉन्ग आंसर को रीड करना। जितना ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा लॉन्ग आंसर को रीड करो और उसमें से आइडेंटिफाई करो आप कीवर्ड्स को, ठीक है। जब आप कीवर्ड्स को आइडेंटिफाई करोगे ना तो उन कीवर्ड्स को आपको क्या करना है, अपने शॉर्ट आंसर के अंदर भी यूज़ करना है, वेरी शॉर्ट आंसर के अंदर भी यूज़ करना है और लॉन्ग आंसर के अंदर तो उनको यूज़ ही करना है। क्योंकि लिटरेचर के अंदर अगर आपको नंबर चाहिए होते हैं ना तो आपके ना जो लैंग्वेज है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। वो कैसे अच्छी होती है, वो होती है कीवर्ड से लेकर के, ठीक है। तो आपको कीवर्ड से यहाँ पर सिलेक्ट करने आनी चाहिए जिससे कि आप लिटरेचर के अंदर अच्छा कर पाओ, ठीक है। अब हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। अब जैसे कि ये वाला जो सिक्स्थ है इसके अंदर आपको एक सिंपल सा पैरा दिया होता है, ये आपको एक पैरा गिवन है।
जो कि आपकी बुक से है, जो कि है हमारा द मेकिंग ऑफ साइंटिस्ट से। अब इससे रिलेटेड आपके पास में क्वेश्चन है, अगर आप इसको पढ़ना चाहो तो पढ़ लो, अगर आप सीधा क्वेश्चंस करना चाहते हो तो वो भी आप लोग कर सकते हैं। तो ये आपके पास में चॉइस रहती है और इसमें से आपको एक करना होता है, दो चैप्टर आपको गिवन रहते हैं, ये पाँच नंबर का रहता है। एमसीक्यू भी रहते हैं इसके अंदर, वन मार्क का भी रहता है और एक शायद शॉर्ट आंसर भी रहता है जो कि टू मार्क्स का रहता है। तो आप इसको रीड करके कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ वो है सेवन्थ के अंदर पोइट्री वाला, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है। अब इसके अंदर आपको पॉइंट दी गई है फायर एंड आइस वाली, ठीक है। अब इसके अंदर कहा गया है कि आपको फिल इन द ब्लैंक करना है, वो ये है कि when the speaker says that ice could be a, तो अब हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है फिल इन द ब्लैंक को लेकर के। तो यहाँ पर इसमें ये है कि when the speaker says that ice could be, so अब हमारे पास में आता है इसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जो कि है हमारा फिल इन द ब्लैंक, जिसके अंदर की कहा गया कि when the speaker says that ice could also bring about the end of the world, he refers to, मतलब एंड फिर इसके बाद में अब नेक्स्ट जो आता है वो आती है हमारी पोइट्री। अब देखो यार, पोइट्री को लेकर के ना बहुत सारे स्टूडेंट को क्या होते हैं इसके अंदर डाउट होते हैं पोइम को लेकर कि भैया हम पोइम के अंदर कैसे अच्छा कर पाएंगे। तो मैं आपको एक सजेशन देता हूँ, वो ये है कि आप लोगों को इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ना चाहिए। एक्सप्लेनेशन अगर आप पढ़ोगे ना तो आपको ये सब चीज़ें बहुत ही ज़्यादा समझ में आ जाएंगी। अब जैसे कि मैं जब एक्सप्लेनेशन इसका देखता था तो मैं लॉन्ग आंसर्स को ज़्यादा इसके रीड करता था, तो उससे क्या होता था मेरे को बेसिकली आइडिया लग जाता था कि पोइम के अंदर है क्या एक्सप्लेनेशन पढ़ने से। तो आपको हर एक फ्रेज का एक्सप्लेनेशन पता होना चाहिए कि उसके अंदर क्या हो रहा है। सिमिलरली हिंदी के लिए है, सिमिलरली इंग्लिश के लिए, इन दोनों के अंदर अगर अच्छा स्कोर करना है पोइम के लिए स्पेशली आपको ज़्यादा से ज़्यादा इनके एक्सप्लेनेशन को पढ़ना होगा। तो अब हम लोग इसके फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जिसके अंदर की कहा गया है फिल इन द ब्लैंक है ये। यहाँ पर कहा गया कि when the speaker says that ice could also bring the end of the world he refers. यहाँ पर जब ये कह रहा है कि भैया आइस जो है उससे ना ये जो अ, हमारी दुनिया है इसका अंत आ सकता है, तो यहाँ पर वो क्या कहना चाह रहा है। सिंपल सा इसके अंदर आप ये कह सकते हो कि भैया यहाँ पर जो हमारा पोइट है ना वो बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से हेट है, उसके अंदर हेट्रेड है वो इसको लेकर के, उसको बहुत ज़्यादा हेट है आइस को लेकर के कि ये सब डिस्ट्रक्शन वर्ल्ड का होना ही नहीं चाहिए। देन फिर इसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट आता है कि what does the speaker alignments with those who favour ice suggest. तो अब हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर इस तरीके से रहने वाला है कि the speaker alignment with those who favour the ice suggest that they have seen the destructive consequences of lack of empathy and the emotional connection. तो यहाँ पर उसका कहना यह है कि आइस को जो भी फेवर करते हैं वो वो लोग होते हैं जिन्होंने डिस्ट्रक्टिव कॉन्सिक्वेंसेस देख लिए होते हैं, इमोशनली जिनको सपोर्ट नहीं मिलता, जिनको लोग आसपास के जैसे कि उनकी गलती हो जाती है उनको कोई सपोर्ट करने वाला नहीं होता, इमोशनली बहुत ही ज़्यादा अकेले होते हैं। तो ऐसे लोगों को लेकर के यहाँ पर हमारा जो पॉइंट है वो कहना चाह रहा है।
Then which of the following best describe the speaker's attitude towards the destruction caused by ice. तो यहाँ पर ये जो आइस है इसको लेकर के कैसा है वो। सो, अब इसका आंसर क्या होगा? तो देखो इसका आंसर आप लोगों को मिलेगा इसी पॉइंट के अंदर जिसके अंदर की कहा गया कि to say that the destruction of ice is also a great. तो यहाँ पर ग्रेट बोल रहा है तो मतलब एक तरीके से उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, रेस्पेक्टफुली उसको बोल रहा है। तो यहाँ पर क्या इसका आंसर होगा? वो होगा इनडिफरेंट, जो कि एकदम से गलत है, फियरफुल वो भी गलत है, डिमेंसिव वो भी गलत है, लेकिन रेस्पेक्टफुल इसका एकदम से सही है, डी उसका सही रहने वाला है। और फिर उसके बाद में आता है कि comment on the poet use of a language in this line. तो यहाँ पर इसका आंसर ये रहेगा कि the language used in this line is simple and straightforward. अगर आप इतना लिखते हो तो इसका एक मार्क है, फिर आगे आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो जो भी आप अपनी लैंग्वेज में करना चाहो। तो ये है कि यहाँ पर the word and the phrase are easy to understand and the poem is written in a very simple language. वही बात को फिर से लिख दिया लेकिन उसका मार्क्स ज़्यादा मिल जाता है। फिर इसके बाद में हमारे पास में ये है क्वेश्चंस। अगर मैं आपको ये क्वेश्चंस पढ़ करके बताऊंगा तो इनका कोई सेंस नहीं निकलता। मैंने आप लोगों को बता दिया है कि आप लोगों को इनके लिए कीवर्ड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अगर आप लोग कहोगे तो मैं इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो ला दूंगा जिसमें कि आप लोगों को यही मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं कि आपको किस तरीके से आंसर लिखना चाहिए। तो मिलते हैं आप लोग उस नेक्स्ट वीडियो के अंदर। मेक श्योर कि आप इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करो और सब्सक्राइब बटन को तोड़ दो और अपने दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर से शेयर करना।